फ्रेंट्स आज मैं बनाने जारी हूँ सभी का फेवरेट एक दम डिफरेंट स्टाइल में सूपर सॉफ्ट मलाई केक आज इसे बनाने के लिए ना कोई कड़ाई यूज करेंगे ना ही कूक कर ये केक सिर्फ 15 मिनिट में तवे पर पैन में बनेगा बहुत यसान तरीके से तो दूद यहां पर दूद को थोड़ा सा गाड़ा करेंगे और लगातार इसे हिलाते रहेंगे जब तक दूद की क्वांटिटी थोड़ी कम ना हो जाए थोड़ा सा केसर लेंगे और दो तिन चमच दूद डालकर भिगोकर रख देंगे आदा चमच के करीब इलाईची पॉडर लेंगे साइट्स पर जो मलाई है उसको दूद में करते जाएंगे और इसे तब तक पकाएंगे जब तक इसकी क्वांटिटी आदिना रहे जाए जब दूद की क्वंटिटी थोड़ी कम हो जाए तो फिर इसमें डालेंगे वन फॉर्थ कप चीनी के फ्रेंट्स ये केक बहुत अच्छा बनता है इसमें आपको मिलेंगे डिफरेंट फ्लेवर रसमलाई का भी रबडी का भी और केक का भी जो हमने केसर के धागे दूद में बिगोकर रखे थे वो डाल देंगे और साथ ही हम डाल देंगे हाफ टी स्पून एलाईजी पॉडर इससे रबडी का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है रबडी बनकर त्यार है अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे क्योंकि ठंटी होकर भी थोड़ी गाड़ी हो जाती है अब केक बनाने के लिए एक बॉल लेंगे और इसमें डालेंगे वन थर्ड कप दहीं के और साथ ही डाल देंगे हाफ कप पिसी चीनी और वन थर्ड कप वेजटेबल ओयल और इन सारी चीजों को एक विस्ट कर की हैल्प से अच्छे से मिक्स करेंगे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिये है अब हम एक छन्नी लेंगे और वन कप मेदा डालेंगे इसमें हम डालेंगे एक छोटा चमच बेकिंग पौडर और आदा छोटा चमच बेकिंग सोड़ा और अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको चान लेंगे फिर से विसकर से इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे अब हम आदा कप दूद लेंगे दूद आपका room temperature पर होना चाहिए ना ज़्यदा गरम ना ज़्यदा धंडा दूद को हमने एक तम से बैटर में नहीं डालना थोड़ा थोड़ा करके दूद डालते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे लास्ट में थोड़ा सा दूद रहा गया था वो भी इसमें डाल कर अच्छी तरह से मिक्स करेंगे ये देखिए हमको कुछ इस तरह की consistency चाहिए इस सूपर सॉफ्ट मलाई केक को हम बनाएंगे पैन में वो भी लोहे के तवे पर और थोड़ा सा ओयल डाल कर पैन को ग्रीज कर लेंगे अच्छी तरह से चारो तरव से ग्रीज करेंगे फिर इसके उपर लगाएंगे बटर पेपर बटर पेपर लगाने से केक इजली बाहर आ जाता है और दो बूंद ओयल डाल कर बटर पेपर को भी ग्रीज कर लेंगे अब हम लेंगे लोहे का तवा तवे को मैंने पहले ही मीडियम फ्लेम पर प्रीहिट कर लिया था अब हम केक के बैटर को पेन में ट्रांसफर कर लेंगे पेन को हम एक दो बार टैप करेंगे गैस का फ्लेम हम बिल्कुल लो कर देंगे और इसके उपर रख देंगे केक वाला पेन और इसे कवर कर देंगे यह देखिए सूपर सॉफ्ट केक बन कर त्यार है 8 मिनट के पहले आप इसको बिल्कुल नद चेक करें 12-15 मिनट में ये केक बन कर त्यार हो जाता है अब हम toothpick की help से केक को चेक कर लेते हैं ये देखिए toothpick बिल्कुल साफ आ रही है ये देखिए केक हमारा अच्छी तरह से bake हो गया है बटर पेपर को हटा कर वापस केक को पैन में डाल देंगे अब फॉक से प्रिक कर देंगे इससे क्या होगा कि जब आप इसके उपर मलाई रबडी डालोगे तो वो अंदर तक अब्जोर्ब हो जाएगी एक दम जबर्दस्त खाने में लगेगी और अब इसमें डालेंगे रबडी केक और रबडी दोनों रूम टमप्रेचर पर आ जाए तो तब डालिए रबडी कुछी देर में एब्जोर्ब हो जाएगी रबडी को केक के उपर इस तरह से हम सारी दरफ डाल देंगे केक को और ब्यूटिफूल लुक देने के लिए इसके उपर डालेंगे बदाम और पिस्ता की कतरन ये देखिए हमारी सूपर सॉफ्ट मलाई केक पनकर रेडी है अब हम इसे आदे गंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे अब मैं आपको केक काट के दिखाती हूँ आप देख सकते हैं इसका टेक्स्चर बिल्कुल ऐसा लगेगा जैसे आप रासमलाई खा रहे हैं ठंटी ठंटी रबडी के चाब आप किसी के सामने सरफ करोगे तो मज़ा आ जाएगा इसे खाकर थोड़ी सी रबडी इसके उपर डाल देंगे सच में बहुत टेस्टी है यह रासमलाई के आप सब भी इसे जुरूर ट्राइब करें थैंक्स झाल प्राइब कर दो आप बहुत रहे हैं ठाल जाप जाएब करेंगे सरफ सामने सरफ कमें भी इसे बहुत वड़ा प्राइब करेंगे लिए एक जए जबड़ाद़ रहे हैं जामने स्वें रहे आप आप